तो हेला एवरिवन लास्ट वीडियो में रिपाबिटी को स्टार्ट कर देते हैं वहाँ पे बहुत सारी चीजिए थी जापने बेसिक समझेए थी प्यक्राइब समझे थी एक टॉपिक वहाँ पर छोड़ा था वहाँ पे चोड़ा था कि आज की वीडियो में उसको लेने वा तो कैसे आप सभी लोग I hope you all are fine तो मैं असरो स्वागत करता हूँ आपका हमारी यूटूब चैनल जेयार टूटोरियल्स पर तो सबसे पहले मैं आपको यह बता दू कि अभी तक मुझे आपने इंस्टा पर फॉलो नहीं किया और यहाप जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं क आप सिंपली मुझे कमेंट करके बोल सकते हैं या फिर मुझे मेसेज करके डिर्कली इस्टेग्राम पर बोल सकते हैं उसके बाद अभी तक आपने हमारे जेयार टूटरियल्स के आप्लिकेशन नहीं किया तो यहां पर जाके सिंपली आप डाउनोड कर लिजए कि वहां पर बहुत सारे वीडियो स्पीचर में आने वाले और अभी च्वीश्ट भी चाले होगा जो आपको एक्जाम के टाइम पर प्रिपेर करने हैं बहुत सब्सक्राइब किया है यह आते कैसे हैं उसको निकालते कैसे वह सबस्ते पहले फॉर्मलेस देखेंगे और उसके बात कोस् एक तरीके से मीन होता है वो हमने किस तरीके से निकालते है उसके बाद क्या होता है वीउप्स इसको कैसे तरीका हूं होता है सबसे आप अग्यूton निकालते है事情 संब्सक्राइब कर दीजिए और सबका समेशन निकाल यहां पर क्या लिख रहे हैं इस तरीके से लिख रहे हैं जब करूंगो तो यह चीज़ जादा सच्छे से क्लियर होगी बस आपको यह फॉर्म में अपनी दिमाग में रखना है कि किस तरीके से यह आता है और सारे वेलिज को कोशन करते वे देख लेंगे अब आता सब्सक्राइब करने बोलेगा जहां पर यहां पर आपको लान होने चाहिए तो वहां पर काम आ जाएंगे इसके अलावा पर कुछ फॉर्मलेस होते हैं अगर आगे अलेक्सिस में आपको बता दूंगा ठीक है आगे बढ़ते सबसे पहला जो कोशन नमपर 9 आज का है वो और हम लोग को बोलें करना मतलब क्या फाइंड करना है तो यह निकालना है वी निकालना है तो सबसे पहले आपन करेंगे यह टेबल दिये वाला इसको होरिजंटल वे में बना लेंगे कैसे होरिजंटली बना रहा हूं अब देखो पहला क्या है एक से और कुछ कॉलम होगे तो वे चीज निकलता है तो यहां पर क्याएंगा XI दूसरा क्या एगा हमारा P.I. ठीक है तीसरा हमारा क्या एगा X.I.P.I. 되면 कि इतने सबसे पहले – 2 है तो एंड लास्ट में 2 पर हमारे कितना है 0.25 यह आपर मैं लिख दिया अब मुझे निकालना है क्या XI PI तो मतलब दोनों को multiplication करना है तो 2 2 कितना हो जागा 4 0.4 with negative sign इतना clear हो गया next minus multiply पर 0.3 करेंगे तो कितना हो जागा minus 0.3 इतना भी clear हो गया अब 0 multiply पर करेंगे कितना समझ में आ गया ओके यहां तो clear है अब यहां तो clear है बस अब आपको क्या करना निकालना इसको sum निकाल देना है सबको add कर देना है तो हम लोग को यहां पर क्या मिल जाएगा summation of XI PI लिए तो लोगए अड कर देते हैं फटाफट से यहां पर क्या है 0.4 कितना है 0.4 माइनस में minus 0.7 कितना हो गया minus 0.7 side me iकर इसको रफ कर देंगे minus 0.7 यह 0.15 यह 0.5 तो कितना हो जागा 0.65 कितना हो जागा 0.65 यह फिर से add करते निको 0,0 ,0 ,4 ,0,0 ,0 ,0 ,1 ,0 ,2 ,0 ,0 ,0 ,5 ,0 , Garjate it ,8 ,0 सब्सक्Sureब सब्सक्राइब इन व는지 अब हसे मारे क्या होता है यह लोगा इंथन पाकशन में सब्सक्राइब यह होता है क्या होता है क्या होता है खिला प्राइट यहां पर यहां पर माइने स्ट्री तो कितना होता है यह यह 0 हो गया यह 0.15 तो 0.65 हो गया हमारा माइनस 0.05 इस तरीके से आगया यह वै्लियू एक स्कूएर अलीट निकाले है घ्लमाद की वेल्यट यहां पर हम्हीं फटाफट से चब्सकां स्कूएर वन उसके बाद जीरो का स्कूएर कितना जीरो उसके बाद वन का स्क्वाइर कितना होता है यहाँ पर देखो 0.2 प्लाइब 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 फॉर चिंपल सा 0.8 यह भी क्लिए रहे 0.3 कितना हो जाएगा 0.3 उसके बास 0.1 multiply by 0 ओके और 0.15 multiply by 0.15 लास्ट में कितना जाएगा 0.25 multiply by 0.5 कितना जाएगा 0.125 राइट एतना कितना हो जाएगा हमारा देखो simple है यहापर कितना हो जाएगा 0.83 कितना हो जाएगा अब हमको क्या निकालना है हमको निकालना है क्या है वेरियंस निकालना हम लोग क्या करते हैं simple सा formula डालते हैं कौन सा formula हमारे पास देखो यहापर यहापर हम लोगों और लिखा है V of x is equal to e of x का square minus क्या हो जाएगा e of x का square minus e of x का whole square इस तरीके सा हमारा क्या होता formula होता है तो यहापर हम लोग same forma डालेंगे यहाँ पर क्या हो जाएगा देखो सिंपल से हम लोग डाल के फट अपर ते सॉल करते हैं हमारे पास यहाँ पर वैल्यू जो देखो सबसे पहले फॉर्मेट डालेंगे V of X में तो V of X क्या होता हमारा E of X का स्क्वेर ब्राकेट में स्क्वेर आएगा और यहाँ पर मैनिस वे अक्ता क्या हो जाएगा को हुल स्कुरा है इस तरीके से आएगा अब यह च्छान हो गंके अ, यहक इसक्तर देखो किना है डाली इसक्तर है के तोब क्या है की तोब डिशाहत कि रजल लिए टो प्लस और स्क्वार लेंगे तो 0.0025 ठीक है इतना क्लिए रोगा अब सब्स्ट्राक करेंगे इधर पर कितना 00 डाल देते हैं तो 7 में से 5 चाहिए तो बच्छे का 5 यहां पर कितना बच्छा नाइन में से डूजा जाएगा तो बच्छे का 7 यहां बच्छे का 4 यहां तू यहा सब्सक्राइब हो जाएगा तो स्क्वार लेना याद रखना और उसके बाल को सौल करना ठीक है इसके बाद हम लोग को इस कोशन का आंसर निकाल कर रखना है अब नेक्स क्या बोला हुआ है कि सब्सक्राइब है तो हमारा एक्स की वैली क्या क्या हो सकती है एक्स हमारा वैली ले सकता है हमारा वन से लेके 2 3 4 5 और 6 तक हमारी वैली हो सकती है ठीक है तो इस दर पर लेक्स लिए एक्स केंट टेक देग देग वैली फ्रम एक्स कैंट टेक दा वैल्यूज जी रखने आप हम लोग के पास एक्स की वैली वर्न टू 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 अब लोग निकालेंगे इसका प्रोबैलिटिव डिस्रिपूशन टेबल तो कैसे लुक्त लिए निकालते हैं तो एक्स की वैली बन हो गई यहां पर फॉर यहां पर यहां पर पाई यहां पर सिक्स अब जब मैं ट्राइग एक तो करूंगा तो क्य निकालते विए चलते होक्स जाएगा वो न वाइब दोस्तों देखो हम लोग कभी डाइक को तो तो इस तरीके से मरा यह आ जाएगा इतना क्लियर हो गया उसके बार इसको टेबल में डाल देते आप इसको ना हम लोग होरिजन्टल में ही सॉल्ट करते हैं क्या क्या निकलना हम लोग होरिजन्टल में ही करते हैं वर्टीकल में नहीं जाते हैं अधिका और यहां पर यहां पर कुछ आइड करते हुआ कि करने चलेंगे पर अंधिक और इम्हें की सिंपल सा स्मेशन आ थैस निकल लिए ओए और फी ओफर कुरू एक्स्ट्रेट वर्म टक्तेट बैल्यु क्या होता है एक्साइब टो निया इक्सल्व एक्स आइड एक्सी बैल्यू कि से ईक्षानगोह करते हों स्बाइब विदया निकवार्णाख क्या हो जाएगा एक्सिप्वर अब हम लोग क्या निकालना है Summation of xipi कैसे निकालेंगे दोस्तों देखो सिंपल सा एड कर दो 1 by 6 plus 2 by 6 3 से सबको एड करेंगे तो 1 plus 2 3 3 plus 3 कितना हो जाएगा 6 6 plus 4 10 10 plus 5 15 15 plus 6 21 21 divided by 6 21 divided by 6 हमारा इसका सम करने पर आएगा कितना मिलेगा हमारा सिंपली देखो सबस्क्राइब करेंगे तो 7 7 divided by 2 कितना हो जाएगा 7 divided by 2 हमारा आएगा 7 divided by 2 हमारा 3.5 हमारा हमारा xipi कितना 3.5 आएगा दोस्तों इतना क्लिए हो गया तो हमारा एक वेल्यू निकल गे एक्सपेक्टेड वेल्यू देरफोर e of x कितना हो जाएगा e of x हो जाएगा मेरा summation of xipi that is is equal to कितना आगे हमारा सिंपल सा 3.5 इतना क्लिए हो गया आगे हमको क्या निकलना है x का square निकाल लेते हैं यहाँ पर किसका x का square ठीक है x का square निकलते तो 1 का square 1 2 का square 4 3 का square 9 4 का 16 या 5 का 25 6 का 36 ठीक है उसके बाद हम लोग क्या निकलेंगे x i x का square और pi इस तरीके से हम लोग यहाँ पर निकलेंगे यहाँ पर यह वाली value निकलेंगी तो यह भी निकलेंगे फट का स्क्वाइर की इतना 124 अब इसको पी से करेंगे तो इस तरीके से प्षाजेंगे आप सबको क्या करना सब्सक्राख करना और इसाए inner 2008 सेatar अग्यां सब से घंता है का अच्छ रच प्लस न सुन प्लस कितना है गा फॉर प्लस थाइन प्लस 25 15 16 16 plus 25 16 plus 25 plus 36 इस तरीके सा जगा 1 2 3 4 5 6 अब अब एड करते सब को देखो अब यह कितना जगा यह वैली होजाए कि 20 कितने होजाए कि 25 कितने होजाए कि 25 25 25 50 यह वैल्यू प्लस यह वली कितनी होजाएगी हमारी 40 तो कितना 50 एकमेश कर आपको तोनों कि देवले में डिवाइड होगा चेक करो दारीक से डिवाइड करेंगे कितना यहाएगा 6 उसके बाद इसके बाद कितना बज गया थ्री और वन टिक्स फाइज आ थर्टी पॉइंट अब उसके बाद कितना बज गया वन बना बढ़ है तो वन और जीरो शीच बंजा फिर वन बज गया ठीक है एक 16 डिविजन कर ले तो यहां पर फटाफर से 91 को 6 ते डिवाइट करते है यहां पर कितना आजाएगा पॉइंट फिर मिलेगा 06126 और ऐसे हमको मिलता जाएगा फोर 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 में बिलता यहां निकालना है एक्साइब स्क्वेर पी आई तो हमको एक्साइब स्कूर्मला आप लोग को पता है चाहा होता है एक्स इस इक्वल इसका स्क्वेर कितना 15.17 मारेश 3.5 का स्क्वेर की वाला वैल्य हो जाएगा यहां पर सिंपली क्या जाएगा 12.25 15. Mas έपने 15.17 मारे तो हमारा यहां पर कितना बचे हो यहां पर कितना तेन्य मेंस दूज की जाएगा लहां बच्छे का एट पॉइंट यहां पर कितना केबने स利用 क्रों मैं अ हूं पर बच्छल गया जाएगा एफ रहाखनी क्यान बहुत कोशन बहुत आसन तरीके हम लोग इसको solve किया हुआ है तो simple tabular form में करो तो बहुत अच्छे तरीके से question आएगा बस x i का square भी निकालते हो चलो हम लोग एना direct x का square मनहीं में निकाल तो फिर multiply कर तो गड़ बर हो जाता है x i की value भी निकालो x i square की value भी निकालो और p of x की multiply कर दो फिर इस तरीके से आप लोग का solution भी आजागा ठीके clear हो गया आगे बढ़ते है बढ़ते हैं हमारे question number 11 पर जहां पर हम लोगो question सबसे पर rate करेंगे क्या बोला है find the mean number of heads क्या बोला है mean number of heads इन 3 3 tosses of fair coin तीन बार coin को toss किया तो हमारा mean number of head की value निकाल लिया है अब हमको क्या consider करना है जहां पर हम लोग ने क्या consider करना है कि कितने number of heads आ है तो let's let x b हमारा क्या है x b हमारा x b random variable एक क्या है random variable है विशोज यह फिर फॉर ऐसे भी सकते हो विशोज है हमारा क्या number of heads आपके चलेगा ओके अब हमारा ऐस में क्या क्या सकते है समसिन सब्सक्राइब नियुक्त चले जाएंगे थोड़ा फोड़ा फ्रेया चले जएंगे और उसके बाद हमारा क्या जाएगा head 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 किस तरीके से हमारे कितनी पॉसिपिटिटिस आजएगे आड़ पॉसिपिलिटिस आप हम लोग क्या बोला है number of head तो number of head कितने आ सकते हैं ऐसा एक possibility जिसमें एक भी head नहीं है तो पहला यह हो जाएगा 0 तो हमारे x की कि यहां से कहां तक हो सकती है x की value 0 हो सकती है x की value 1 हो सकती है x की value 2 हो सकती है x की value 3 हो सकती है इतने क्लिए हो गया ओके आपर टेबल बनाते वे चलेए जादा फ़्रमें आगा यह question यहां पर सबसे हेड़ एक बार भी नहीं आ रहा है तो यहां पर हम लोग कितना करेंगे एक किवलेश जिरो है मतलब हैड एक बार भी नहीं है तो इसके लिए तेल तो एक गार पर एक पर नहीं पर है कितने पर उसके कालfilled गालते हैं कुछ यहां बढ़ते हैं यहांपर क्या हbelt से इस तो की निकाल लेंगे इस दो करें के चाहिए है यहां रहा है हमारा यहां पर आपको बतातेте पेढ़े चलता हूँ तो प्रोबाबलेटी ओफ जीरो मतलब एकस की वेलू उसकेस में क्या होगा उसकेस में अमरा प्रोबडियटी किसका निकलेगा सिफ देखो जेलो कि इतने बालेटेल टेल कंडिशन ही हमाप है यहां पर क्या जाएगा मारा सिंपल सा कितने बारा रहा है वन अपन टोटल पॉस्टी पीलिटी गोल्स तू वोट वट वन की यानिकी है अमारा एक बनारा है मिल्लेट ये इतना ये वाद जाए फेल पर टीटि अच गॉमा रहा किया ये टीएच इस तरीके एच टी टी इस तरीके सो जागा क्लियर होगे इतना यह आमारा है कि अच टी एच उसके पास थी एच ठीच ती इस तरी किसके पोस्बीटी के लिगा जाएंगी ट्री छाइट लास्ट में हमारा प्रेंट इस इकूल सुट्री यहा पर कितना है हमारा यहां पर लिखते हैं यहां पर यहां पर कितना हो जाएगा यहां पर आपस से क्या हो जाएगा इतना क्लियर हो गया इस तरीके से नहीं करतेいます इसको नीचे लेकर फिर करता आप यहां पर क्या हो जाएगा तब से पहले होगा x i मतलब कितना 0 multiply by p of 0 उसके बात plus 1 multiply by p of 1 plus 2 multiply by p of 2 plus 3 multiply by p of 3 अब values put करते है 0 multiply by p of 0 0 multiply by 1 by 8 plus 1 multiply by 3 by 8 plus 2 multiply by 3 by 8 plus 1 multiply by 3 multiply by 1 by 8 ठीक है इस तरीके से आ जाएगा यह हो जाएगा 0 यहीं कर जाएगा 3 by 8 plus 6 by 8 plus 3 by 8 इस तरीके से आ जाएगा देखो 3 by 8 6 by 8 3 by 8 ओके बेसे में एक बार 3 plus 3 6 6 plus 6 is what 12 12 by 8 और यहां पर दोनों को डिवाइट करें कौन से टेबल से डिवाइट होगा 4 इस तरीके से हमारा आंसर का भी है अब बढ़ते हैं नेक्स कोशन पर थोड़ा सा लेंदी है लेकिन इसको फटा-फट से सीग्मा फांड इसके लिए कालना पड़ेगा के लिए उपसिपल में लिखते हूं चलता है पहलेगा उन दूसरे में टू आ गया फैल में 1 दूसरे में 3 1 4 उसके बाद 1 5 और उसके बाद 1 6 ठीक है उसके बाद क्या होगा 2 1 2 2 2 3 2 4 और 2 5 अलाफ भी कितना हो जाएगा 2 6 ठीक इतना भी क्लियर होगा उसके बाद 3 1 3 2 3 3 4 3 5 and 3 6 इस तरीके से 3 वाला भी हो गया उसके बाद क्या हो जाएगा 4 1 4 1 4 2 4 3 4 4 4 4 5 और उसके बाद इस वाले में कितना हो जाएगा 4 6 उसके बाद 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 और लास में 5 6 5 6 उसके बाद 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 and 6 6 अब कोश्यन को देखते है फटा फट से है पुशन के बूला एक्स नोट करता हमारा सम अब नंबर ओप्टेन वें तो यह सारी पॉसिपिलिटीज आएंगी और एक्स के डिनोट करता है वह नंबर वह नंबर जो आए करने पर हम लोगों को कहा देगा सम देगा तो जब मैं दायत रोक है तो सम के मिल सकते है वन प्लस वन टू वन प्लस टू थ्री वन प्लस त्री फोर इस तरीके से हम लोगों वैल्योस मिल सकती कहां से थिको कुरू से स्टाट होगा फंक नहीं मेरी यह पर 0 आने वर नहीं है तो सबम्साइब लेगा वन कितना मैंने पहले बता है टू लेगा वन लेगा यहांपर जीरो ह्यारी लेए थो टू फोल्स त्रीपोर ढोई 5 6 7 8 9 10 11 and 12 value लेगा ठीक है अब हम लोग क्या निकाल लेंगे P of X P of X की value 2 निकाल लेंगे जब X की value 2 लेंगे तब कितना आएगा X की value 3 लेंगे तब कितना एगा X की value 4, X की value 5, X की value 6 ऐसे गर के लेंगे देखो अब sum करने पर 2 कहां पर आता है तो पी ओफ ऐसा एक कंडिशन है तो पी ओफ एक्स रिकोस जब 2 रहेगा तो probability हमारी क्या रहेगी देखो इसमें क्या आएगा हमारा इस तरीके से प्राबिटी ओफ एक्स रिकोस तू फूर लेंगे तो वहां पर हमारा क्या आ जैगे दो ओरके कंडिशन में तो प्लस तो प्लस तो तो फॉर कितना जाएगा हमारा 3 3536 जब प्रॉलिटीब क्या लेंगे फाइब लेंगे उसके अप्रण करके लिए यहाप कितना जाएगा फोर इस तरीके से यहां पर कितना है जाएगा इस तरीके से यहां पर टेबल ले लिया हुआ है वह आपको डरेक्ली इसका सबका क्या देदेगा प्रॉबिटी ऑफ एक्स की वेली जाब जैसे इसे पुट करते जाएंगे टुविल से वाला यहां पर सम करेंगे तो कितना आएगा उसमें कितने आ रहे है वन टू त्री फोर फाइस तो कितना रहा ह यहां पर जाके टेबल में देखते है इस तरीके से यहां पर लिख दीवे टेबल और फॉर्म है इतना रहो गया आगे बढ़ते हम लोगो निकाला क्या है हम लोगों को निकाला है कैसे किरे आप लेकर करते हैं हम लोग टेबल ड्रॉफ घसाए फटाफट से हैं करते हैं ओरह आ आए निकाले एट से बिया है टेक pushes विया रिंटी रहें आई शो खबकर 236 करेंगे तो एक्षिक्न सुलाइगान तो ट्रॉ देश्क्स वैय ALL गांसे खरेंगे तो फोल्टी हो थिक्स ओके युक्त पाई गेर 10 angry 텞्टी थेृटी थीच्स त्रीक्स chose ककरेनेयो respiratory 502orta 40 by 36 9 forza 36 by 36 10 30 by 36 22 by 36 last 12 by 36 अम लोग क्या निकालना E of X E of X क्या होता है E of X जो होता है वो होता है Summation of X I P I क्या होता है Summation of X I P I ठीक है मतलब क्या सब को simply क्या करते है हम लोग को add करते है अगर मैं सब को simply add करूंगा क्या निकलेगा वन अपन 36 मेरा common आ जाएगा अंदर क्या बच्चे का 2 plus 6 plus 12 plus 20 plus 30 plus 42 plus 40 plus 36 plus 30 plus 22 plus 12 ठीक है सब को add करते है फटा-फट से 2 plus 6 कितना हो जागा 8 8 plus 12 कितना हो 20 कितना हो गे 20 होगे right 20 plus 20 कितना हो जोगा 40 या पर कितना हो गे 40 40 plus 30 कितना हो जाएगा 70 70 plus 42 तो यहां थे हमारा 70 रखते हैं उसके बाद 40 plus 42 कितना हो जाएगा 82 यहां पर हम लेगे जाएगा यहां पर 36 plus 30 कितना हो जाएगा 66 66 और यहां पर कितना हो जाएगा यह कितना हो गया 16 16 6 कितना हो गया 16 प्लस 6 22 22 प्लस 3 कितना जाएगा 22 प्लस 3 यानिके 25 25 इस तरीकी सा हमारा कितना क्या सम करने पर 252 एक बाद देखें ट्राय करें सही आ रहा है एक बाद चेक करेंगा उसके पाद आगे सब्सक्राइब करेंगे तो कितना हो गया 252 प्लस 2 कितना हो जाएगा सब्सक्राइब करेंगे तो इसको डिवाइट करेंगे तो सब्सक्राइब करेंगे तो इसको डिवाइब करेंगे तो इसको अपट से वो क्या होगा एक्स आई का समेशन आप इसको यहाँ पर आप दीवाइब करेंगे तो कितना हो जाएगा प्लस यहाँ पर कितना जाएगा प्लस यहाँ और कि उसके बाद क्या 3 2 हो गया ट्री होग्या कितने हैं द्रक्त कितना है हमारा ट्रक्त वेलिव फोर सक्ते हैं चीशी किछी देए 5 के हैं Ky 25 उसके बाद 25 के बाद इसके बाद कितना है हमारा 7 shotsp गया, उसके बाद 8, 8 का स्कोर इसके बाद 9 का इसके बाद 9 हो गया, 8 9 10 10 का कितना 100 multiply by 3 by 36 उसके बाद 100 हो गया उसके बाद 11 121 multiply by 2 by 36 लास्ट में 11 के बाद 12 12 का कितना 144 multiply by कितना 1 by 36 ठीक है देखो 4 9 16 25 36 49 64 81 108 9 10 11 12 ओके डन और 1 2 3 4 5 6 5 4 3 2 1 परफेक्ट है यहां तक अब हमनों क्या कमन निका लेंगे 1 by 36 सब में से कमन निका लेंगे और ब्राकेट में multiply करके वैली किने 4 प्लस 9 2 जा 18 16 3 जा 48 25 4 जा 100 या भी 36 5 जा 180 उसके बाद 49 6 जा 49 6 जा करेंगे तो फिफ्टी 16 जा करें दो टो कितना भश्जेगा 394 जाओ तो कितना भश्जयक है तूड़화-टने 4 जाओ संके बाद इसको mamy MORलों 5 जैगा 100 camar जाए गा हमने कéta होगा हमने 194 जाए öldी कितना जा जाएकस जाए कितना जाए करेंगर जैAKनेवानमाल 12ttL फोर फोर क मैं testin considered सबको एड करेंगे यहाँ पर सिंपली हमारा कितना अंसर आएगा वन बाइ थर्टी सिक्स मुल्टीप्लाइब आए नाइटीन सेवंटीफोर अगर आड करके देखेंगे तो आपको सेम यही मिलेगा क्या मिलेगा इसको शॉट में में लिख कर दे रहा हूं इसको अडिशन करके आपको 1974 लेकर आए आप देखेंगे तो यह डों को आप इपिजन करेंगे तो वन प्लस नन कितना गगा तो आटेन कि क्षि बीभाइट皆 क्योंगे 15 किता अचाए अफिर तेक्ट though चुंह पर यहांपी कितना चुला इसको लो νट करेंगे अब अ इसको इसको डिवाटो से अगा एग्ट आप इसको सुकोईन कितना धीवाइब कर सीह से क्या Nahogam फिर उसके बाद हम लोने किसे किया टू से किया तो से डारिक्ट करेंगा तुछ तो सेम आता है का या जुरी टीर्इटन के घुड़ टूफीट गएले के बाद हमको कहा निकालना है विए अपले व iob oh x कैसे निकलेगा वी आधि靟ी फार्मुला हुता है वह ओ सब्सक्राइब गौनैस ए ओफ एक्स का सथ तरह के से मैंस फार्मॉला guar इनकी कितना 54.83 कितना 54.83 minus e of x e of x की विल्ली कितनी 7 कितना आगे 7 का square रहने की 49 abstract कर देंगे तो यहाँ पर कितना पज़ेगा 5.83 तो यह v of x आ गया अब next क्या निकलना हम लोगों हम लोगों को निकलना standard deviation standard deviation वो क्या होता है sigma that is equal to square root of e of x अब आप सुचिरेंगे square root of 5.83 कैसे निकलेंगा right की नहीं इसको निकलने का आपके पस पता है division method पढ़ा हुआ 5.83 कैसे निकलते हैं पीछे से grouping करो यह single बच जाएगा अब इसको divide करेंगे हम लोग कौन से number से 2 से 2 से divide करेंगे 2 कितना जाएगा 2 यहाँ पर यहाँ पर भी 2 यहाँ पर प्लस यहाँ पर कितना हो जाएगा 2 टूजा 4 कितना बच गया हम पर 2 टूजा 4 यहाँ पर बच गया 1 कितना बच गया 83 मिल गया यहाँ पर कितना 4 मिल गया अब यहाँ पर भी same number आना चाहिए है और यहाँ पर भी same यहाँ पर addition यहाँ पर भी same तो कौन से number है जिसको हम लोग किसी number से multiply करेंगे तो हम लोगों 183 मिलेगा ठीक है तो यहाँ पर पॉइंट डाल दिया अब multiply करेंगे दो को 4 को अगर मैं 2 से multiply करूंगा तो कितना मिलेगा हम लोगों सुरी 4 को 2 से नहीं 42 यहाँ पर लागा इस केस में क्या करूंगा मैं यहाँ पर पूट करके दिखूंगा थ्री पूट करके दिखूंगा तो हमारा साइटिस्फाइ करने के चांसे ज्यादा है तो फूर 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 यहाँ पर यहाँ पर सब्सक्राक्शन होगा तो थर्टीन में से सिख जागा तो कितना बसता है हमारा सबन यहाँ पर सब्सक्राइब यहाँ पर लोग फोर यहाँ पर लिखेंगे जिसको उसी नंबर से सब्सक्राइब करेंगे तो हम लोगों से कम वाली वैल्यू मिलेगी अगर मैं यहाँ पर लिखता हो तो फोटी एट कर अबल करेंगे तो 96960 के आज पाते जाएगा तो पॉसिबल ही नहीं तो यहाँ पर वन ही वन लिखूंगा तो वन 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 प्लस यहाँ पर वन से मल्टि सब्सक्राइब करना है यहाँ पर लिखते हैं अब देखते हैं अब लोग आज का वीडियो को एंड करते हैं अब देखो इन मीटिंग क्या बुलावाए एक मीटिंग है जहां पर 70% अप दे मेंबर फेवर में और 30% मेंबर वह अपोस में आगे पढ़ते हैं अपोस पॉर अपूस में तो उसकी की टिसकी पॉसें कोशल हो गया है अब यहां पर निक्रल के प्रोबाबिटी हम लोग को क्या बुला हुआ है जब अपोज में क्या बुला हुआ है तो उसकी पॉब्रेटी कितनी स्की पॉब्रेटी पर्सेंट थे तो फेवर वाला कौन सा है वन वाला तो वहां पर कितना 70 पर्सेंट दिया हुआ और इसमें कितना थे 30 पर्सेंट दिया हुआ है यह हम लोगों क्या दिया पर्सेंटेज तो पी आप एक्स मतलब यारी कि पॉब्रेटी दी भी है इसको थर्टी अपन हंडेट लिके में सौल खुरूआ तो मैरे को कितना मिलेगा 0.3 और यह मुझे मिलेगा 0.7 इस तरीके से यह कितना आ जागा यह 0.7 ठीक है इसमें क्या होगा हमारा जीरो का स्क्वेर मिल्टी प्लाइब पी ओफ जीरो का पी ओफ जीरो उसके बाद क्या जाएगा इसके बाद है का वन का स्क्वेर मिल्टी प्लाइब है पी ओफ वन जीरो मिल्टी प्लाइब है पी ओफ जीरो जीरो का स्क्वेर जीरो पी ओफ जीरो के वली कितने 0.3 प्लस वन का स्क्वेर कितना वन मिल्टी प्लाइब है एक जैब है यह फिनल दीमाग में रखो दोस्तों फटापट रजागा इसका अंसर और योफ एक्सक्वर मने अग्ड़ायगा उप्ट जाएगा अब यह उप सब्सक्राइब कर देते हैं तो यहां पर कितना बचेगा यहां पर बचेगा बचेगा टू-0.21 इस तरीके से हमारा क्या है वी ओफ एक्स तो कितने अच्छी तरीके से हम लोग अब कर सकते हैं तो यह पी वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो लाइक दे वीडियो शेर दे वीडियो चैनल मिलते हैं नेक्स वीडियो में जहां पर हम लोग एक्सेस नंबर 7.2 के टॉपिक्स को क्लियर करेंगा साधी सब्सक्राइब करेंगे ठीक है सब्सक्राइब के लिए स्टेए ट्यून एंड गुडबाए